हाई गाईज वेल्कम इन टीडी चैनल तो आज हम लोग बात करेंगे किस तरीके से आप गूगल एडवर्ड में अकाउंट बना सकते हैं 2020 में तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपने गूगल पर आने एंड एडवर्ड अकाउंट सर्च करना है एंड इंडेन एंटर करदेना है उसके बात जो सबसे पहले आपके पास लिंक का रही है अपने इस पर क्लेक करना है इंड आपके पास कुछ इस तरीके का पेज ओपिन हो जाएगा मैं इस page के link description में भी दे दूँगा ताकि आप लोग उस पर click करके अराम से यहां तक पहुँच पाए तो अब आपने यहां पर आने के बाद sign in पर click करना है तो guys अब आपने simply gmail id का अपना password डालना है तो यहां enter करना है आपने and then enter कर देना है and then यह थोड़ा सा time लेगा आपका उसके बाद आपके पास कुछ इस तरीकी की window open हो जाएगी आपने simply switch to expert mood पे click करना है यहां आपके पास लिखा आपने इस पर click करना है उसके बाद आप देख सकते हो यहां पे आपके पास काफी सारे option आगे हैं लेकिन आपने यहां देख सकते हो create an account without a campaign आपने इस पर click करना है तो guys simply इसके बाद आपके पास कुछ इस तरीके का overview आएगा तो आपने simply यहां पर अपनी billing country आपने time zone and currency आपने डालनी and then आपने submit पर click कर देना है and then यहां लिखा वार है congrats you are all done आपने explore your account पर click करना है तो आप लोग देख सकते हो यह आगया है आपका google adword का account और अगर आप लोग keyword planner यहां से जाना चाहते हो तो आप यहां पर click करेंगे इस option पर और देखें यहां पर नीचे आकर आपने click करना है and then आप keyword planner पर click कर सकते हो अब आपके पास guys इस तरीके की window open हो जाएगी यहां पर आप लोग यहां पर search कर सकते हो keywords और इनके search volume भी search कर सकते हो अगर आप लोग जाना चाहते हो किस तरीके से search करते हैं यह चीज़ें तो हमें comment में लाजबी बताएगा मैं इसके ओपर भी लाजबी आप लोगों के लिए एक वीडियो लाँगा तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो like करें subscribe करें हमारे चैनल को क्योंकि मैं इसी तरीके की computer mobile और internet related वीडियो लाता रहता हूं and share करें अपने दोस्तों के